वालेकुम। तो आज की वीडियो में हम लोग कैलकुलेट करने वाले हैं bond length and moment of inertia. ठीक है, सबसे पहले Bond length मेजर करनी है, मतलब ये Bond length और moment of inertia ये दोनों चीज़ें हमने मेजर करनी है। कहाँ से मेजर करनी है? rotational spectra से मेजर करनी है। ठीक है, तो अब आप लोगों को याद होगा कि हमारे पास जो रिजिड बॉडी थी उनका rotational spectra का क्या फार्मूला था। तो वहाँ पे हमारा जो वेव नंबर था, वेव नंबर का फार्मूला था हम वी, ये वेव नंबर हो गया, एट जे लेवल हमारा था B J into J plus one, ये हमारे पास फार्मूला था रिजिड बॉडीज़ का rotational spectra का, ये जिसको मैं फाइनली ऐसे भी लिख सकता हूँ wave number J into B J into J plus one. ठीक है, अब मैं कहता हूँ कि फॉर एग्जांपल जो मेरा मॉलिक्यूल है वो जंप करता है जे से जे प्लस वन लेवल पे। ठीक है, तो अब मुझे मुझे क्या चाहिए होगा, अगर मैं कहता हूँ मेरा मॉलिक्यूल जो है वो वी जे से जे प्लस वन लेवल पे अगर जंप करता है तो मुझे सबसे पहले जे प्लस वन लेवल की वैल्यू फाइंड करनी है। तो मैं पहले यहाँ पे वे, wave number of J plus one level find कर लेता हूँ। ठीक है, ये अब मैं G J plus one wave number की वैल्यू फाइंड करने लगा हूँ। तो अब मैं यहाँ पे हर जगह पे जे की जगह जे प्लस वन पुट कर दूँगा। यहाँ पे मैंने जे प्लस वन पुट कर दिया तो इधर भी मैं जे की जगह जे प्लस वन पुट कर देता हूँ, plus one plus one plus two हो गया, और ये हो गया मेरा B into J plus one into J plus two हो गया। ठीक है, अब ये मेरा हो गया B J plus one level का spectra. ठीक है, अच्छा तो अब हमने जो मेजर करना है वो देखें वो क्या है। हमारे पास जो मॉलिक्यूल है वो जंप करता है जे से जे प्लस वन लेवल पे, तो हम डिफरेंस कैसे फाइंड करेंगे? वी जे प्लस वन में से हम क्या माइनस करेंगे, माइनस वी जे माइनस कर देंगे। ठीक है, अब ये हमारी जो जे प्लस वन की वैल्यू थी वो ये वाली थी, B into J plus one और साथ में क्या है जे प्लस टू एंड और फिर माइनस, माइनस के बाद मेरे पास यही वाली ओरिजिनल वैल्यू थी ना, वही मैंने यहाँ से माइनस कर देनी है, B J into J plus one. ठीक है, तो यहाँ पे देख लें मैं बी जे प्लस बी और जे प्लस वन यहाँ से मैं कॉमन ले लेता हूँ, तो ये मेरा बन गया B J plus one common में चला गया, पीछे मेरे पास बचा जे प्लस टू और माइनस और यहाँ से क्या बचा जे। ठीक है, ये मेरे पास पीछे बच गया, तो B J plus one, J और जे कट गए, इंटू टू बच गया, तो मेरे पास जो फाइनल फार्मूला निकला वो निकला two B J plus one. ठीक है, तो अब मेरे पास यहाँ पे आ, मिल गया मुझे डिफरेंस का फार्मूला। लेकिन एक दफ़ा हमें अब यहाँ पे अगर बी की वैल्यू पता लग गई, देखिए अब नेक्स्ट काम क्या है कि अगर हमें यहाँ पे वी बी की वैल्यू पता हो तो हम उस बी की वैल्यू के ज़रिए I moment of inertia find कर सकते हैं। कैसे फाइंड कर सकते हैं? पहले तो आप देखें ना, हमारा जो बी था, जो वो कॉन्स्टेंट था, उसकी वैल्यू हमने क्या ली हुई थी, कॉन्स्टेंट की वैल्यू हमने ली हुई थी B is equal to H over Eight pi square I C ठीक है? एट पाई स्केयर आई सी ये हमने कांस्टेंट की वैल्यू ली हुई थी, ठीक है? अगर हमें बी की वैल्यू यहाँ से देखें पता हो तो हम क्या कैलकुलेट कर सकते हैं? अगर हमें बी की वैल्यू पता हो तो हम यहाँ से I moment of inertia calculate कर सकते हैं, ठीक है? और फिर जब हमें moment of inertia अगर पता लग गया एक दफ़ा तो हम moment of inertia का फार्मूला इस्तेमाल करते हुए म्यू आर स्केयर ठीक है? यहाँ से आर स्केयर भी फाइंड कर सकते हैं, अगर हमें एक दफ़ा moment of inertia आई की वैल्यू पता लग गई, ठीक है? अब देखते हैं मूव ऑन करते हैं कि ये सब सारा काम कैसे होना है। और म्यू जो हमारा reduced mass होता है reduced mass की वैल्यू आप लोगों को पता है क्या होती है? Mu is equal to M one multiply M two divided by M one plus M two ये हमारी वैल्यू होती है reduced mass की, ठीक है? अब हम नेक्स्ट मूव ऑन करते हैं कि हमारे पास अगर एक मॉलिक्यूल है एच सी एल का, ठीक है? एच सी एल का अगर मेरे पास एक मॉलिक्यूल है, ठीक है, ये हाइड्रोजन है और ये सी एल है, ये आपस में जुड़े हुए हैं। तो इस केस में मैं फाइंड करना चाहता हूँ हमारा bond length तो मैं कैसे फाइंड करूँगा? तो फॉर एग्जांपल मैं कहता हूँ जो मेरा ये मॉलिक्यूल है ना, वो जंप करता है J is equal to zero से J is equal to one पे। J is equal to zero से कैसे जंप करता है? J is equal to one पे, ठीक है? तो मेरा यहाँ पे जो है जो डिफरेंस है वो क्या बनेगा? वी जे प्लस वन यानी जो मेरा नेक्स्ट एनर्जी लेवल है वो मेरा क्या है? जे प्लस वन ठीक है? और माइनस वी जे ठीक है? ये मेरा जो है एनर्जी डिफरेंस वो फाइंड कर रहा हूँ। इसका फाइनल फार्मूला क्या बना था? Two B into J plus one ये फार्मूला बना था। Two B into J plus one अब मैंने कहा मॉलिक्यूल मेरा जंप किया जे is equal zero से जे is equal to one पे तो मैं यहाँ पे जे की वैल्यू क्या पुट करूँगा? ज़ीरो पुट करूँगा, ठीक है? स्टार्टिंग वैल्यू ही हमेशा हम पुट करते होते हैं यहाँ पे। तो ज़ीरो प्लस वन मैंने पुट किया तो मेरा आंसर क्या आ गया? टू बी ठीक है? तो अब देखिए मेरा यहाँ पे आंसर क्या आया? टू बी पर सेंटीमीटर तो अब हम यहाँ से क्या इंटरप्रेट कर सकते हैं? देखिए अब ये वाली जो इक्वेशन होती है ना, इस इक्वेशन के ज़रिए हम बता सकते हैं कि हमारा moment of inertia क्या है। हम moment of inertia कैलकुलेट कर सकते हैं। कैसे कैलकुलेट कर सकते हैं? स्पेक्ट्रम से कैलकुलेट कर सकते हैं, क्योंकि ये वाला जो होता है ना टू बी पर सेंटीमीटर जो हमारा होता है डिफरेंस लेके हम जो आंसर निकाल रहे होते हैं तो ये मेरा हमें क्या बता रहा होता है? ये हमें स्पेक्ट्रम की इंफॉर्मेशन दे रहा होता है कि हमारी ऑब्जॉर्प्शन कहाँ पे ऑब्टेन हो रही होगी, ठीक है। अब नेक्स्ट बात यह है कि हमारे पास साइंटिस्ट थे हैंसफर एंड ओइटजन, जिन्होंने क्या किया, उन्होंने मेजर किया प्योर rotational spectra. किसका मेजर किया? एच सी एल का। तो उन्होंने जो वैल्यू निकाली ना बी की, उनकी वैल्यू आई टेन पॉइंट फोर पर सेंटीमीटर। तो अब देखिए हमारे पास बी की वैल्यू तो आ गई है। अब हम यहाँ से क्या मेयर करेंगे? हम यहाँ से rotational spectra, हम यहाँ से moment of inertia मेयर करेंगे, ठीक है। हमारे पास अब बी की वैल्यू तो आ गई है, ठीक है। तो अब हम यहाँ से क्या मेयर करने वाले हैं? Moment of inertia. और moment of inertia से अल्टीमेटली हमने क्या मेयर करना है? Bond length मेयर करनी है। अब देखें जो हमारा moment of inertia है उसका फार्मूला होता है, बल्कि आप पहले बी का फार्मूला देखें। हमारा जो बी होता है, बी का फार्मूला होता है B is equal to H over eight pi square I C ठीक है। यही हमारा फार्मूला होता है ना, बी का फार्मूला। तो अब यहाँ से हमने बी की जगह से हमने क्या फाइंड करना है, moment of inertia find करना है। moment of inertia को यहाँ ले जाएंगे, बी को हम यहाँ पे ले आएंगे। तो I is equal to क्या हो जाएगा, H divided by eight pi square, ठीक है। अब नीचे बी आ गया तो ये हो गया बी इंटू सी। अब नेक्स्ट हमने वैल्यूज़ पुट करनी है। यहाँ पे हमारा जो एच है इसकी वैल्यू हमने पुट करनी six point six two into ten S power minus twenty seven, ठीक है। अब दूसरी जगह हम देखेंगे यहाँ पे पर सेंटीमीटर में कैलकुलेशंस ले रहे हैं, तो यहाँ पे इसलिए एच की वैल्यू माइनस थर्टी फोर की बजाय माइनस ट्वेंटी सेवन आई हुई है, यानी हम कैलकुलेशंस ग्राम और सेंटीमीटर में ले रहे हैं यहाँ पे, ठीक है। अब नेक्स्ट चीज़ जो हमने करनी है वो हमारे पास हो गया एट, ठीक है, eight multiply three point one four का स्केयर हो जाएगा ये 3.14 का स्केयर, और बी की वैल्यू हमने कहा था वो जो हैंसफर और ऑइटजेन ने मेजर की थी वो कितनी थी, वो थी 10.4, तो हमने 10.4 बी की वैल्यू लगा दी। और स्पी सी क्या है हमारा स्पीड ऑफ लाइट है, तो स्पीड ऑफ लाइट की क्या वैल्यू होती है three into ten power ten, अगर सेंटीमीटर में ले रहे हैं तो ये भी सेंटीमीटर में आएगा, ठीक है। ये हमारे हो गए सारे वैल्यूज पुट हो गई। अब जब हमने इनको मल्टीप्लाई डिवाइड किया तो हमारा ओवरऑल आंसर आ जाएगा two point six nine into ten power minus forty gram per centimetre square, ठीक है। ये हमारे पास आंसर आ जाएगा आई का। हमारे पास अब moment of inertia की वैल्यू क्या आ गई, हमारे पास moment of inertia की वैल्यू आ गई two point six nine into ten power minus forty gram per centimetre square, ठीक है। अब मैंने इसी moment of inertia की वैल्यू का इस्तेमाल करना है आगे, लेकिन सबसे पहले मैं रिड्यूस, देखें ना, बल्कि मैं आपको बताता हूँ कैसे इस्तेमाल करना है। I is equal to mu R square होता है, ठीक है। अब मुझे यहाँ पे चाहिए म्यू, आई मुझे मिल गया, मुझे म्यू यानी reduced mass चाहिए। तो reduced mass कैसे फाइंड करूँगा, mu is equal to mass of, ठीक है, H multiply mass of C L, ठीक है, और divided by mass of H plus mass of C L. यही हमारा reduced mass का फार्मूला है ना, M one multiply M two divide by M one plus M two, ठीक है। अब मैस ऑफ हाइड्रोजन मेरा कितना होता है, वन मल्टीप्लाई क्लोरीन का होता है थर्टी फाइव पॉइंट फाइव, ठीक है। और डिवाइड करूँ, डिवाइड में कैसे करूँगा, देखें मैस ऑफ हाइड्रोजन कितना होता है one plus mass of H L क्या हो गया थर्टी फाइव पॉइंट फाइव। अब मैंने ये लेना है पर मॉलिक्यूल में, मैं लेना चाहता हूँ हमारा जो है ना आंसर मैं पर मॉलिक्यूल में लेना चाहता हूँ, मैं इसको डिवाइड कर दूँगा one point divide by six point zero two into ten power twenty three से, six point zero two into ten power twenty three से। तो मेरे पास फाइनली जो reduced mass की वैल्यू आ जाएगी वो होगी one point six one four into ten power minus twenty four gram per molecule, ठीक है। अब देखें कि हमने कैसे मूव ऑन कर रहे हैं। हमने आई की वैल्यू निकाली, आई की वैल्यू निकालने के बाद हमने म्यू भी निकाली है। अब देखें हम फाइनली अपने लास्ट स्टेप की तरफ मूव ऑन करें जहाँ पे हमने आर की वैल्यू निकालनी है। तो देखें आर की वैल्यू कैसे निकालनी है, I is equal to mu R square होता है। आर स्केयर को एक तरफ रखो, म्यू को आकर यहाँ पर डिवाइड कर दो, तो मैं R square is equal to I divided by mu लिख सकता हूँ, ठीक है। मैंने आई डिवाइड बाय म्यू लिखा। अब नेक्स्ट का मैंने क्या करना है, मैंने आई की वैल्यू पुट कर देनी है। आई की वैल्यू मेरी क्या निकली थी टू पॉइंट सिक्स नाइन वाली, ठीक है, वो मैंने यहाँ पुट कर दी two point six nine into ten S power minus forty, ठीक है, और उसको मैं डिवाइड कर देता हूँ म्यू से। तो म्यू मेरा क्या बनता है, मैंने जो अभी आंसर निकाला था One point six one four into ten power minus twenty four, ठीक है। जब मैं ये करूँगा तो मेरा आंसर निकल आएगा one point six six five eight into ten power minus sixteen, one point six six five eight into ten power minus sixteen और सेंटीमीटर स्क्वायर में आंसर आ जाएगा मेरा, ठीक है। अब मैंने फर्दर क्या करना है कि फर्दर अब मैं इनको देखें, यहाँ पे है मेरा आर स्क्वायर और यहाँ पे मेरा जो है ना मैं इसका क्या लूँगा, अंडर रूट लूँगा, taking under root on both side. R square का मैंने अंडर रूट लिया, उधर से मेरी वैल्यू निकली थी one point six six five eight into ten power minus sixteen, तो उसका भी मैंने यहाँ पे क्या ले लिया, अंडर रूट। तो मेरा बच गया R is equal to one point two nine into ten power minus eight centimetre. अब देखेंगे वही वाली वैल्यू जो हमारी आर की आई थी उसको हम फर्दर नैनोमीटर में चेंज कर सकते हैं। कैसे करेंगे, सेंटी की वैल्यू क्या होती है, टेन पावर माइनस टू। हम सेंटीमीटर से मीटर में आ रहे हैं, यानी छोटे से बड़े में आ रहे हैं, तो हम यहाँ पे टेन पावर माइनस टू कर देंगे यहाँ पे सेंटी की जगह पे, ठीक है। अब देखेंगे हमने क्या करना है आगे, one point two nine into ten power क्या बन गया, माइनस टेन बन गया मीटर में। अब मैं क्या करता हूँ, अगर मैं पॉइंट को एक पीछे लेके जाता हूँ तो ये बन जाएगा ज़ीरो पॉइंट वन टू नाइन और ये टेन पावर माइनस टेन की जगह क्या बन जाएगा, टेन पावर माइनस नाइन, क्योंकि मैं एक पॉइंट पीछे लेके आऊँ तो मेरा यहाँ पे प्लस वन आ जाएगा ना, एक यहाँ पे पावर में प्लस वन आएगा, तो ये मेरा बन जाएगा zero point one two nine nanometre, या फिर मैं इसको राउंड ऑफ करके ज़ीरो पॉइंट वन थ्री नैनोमीटर भी कह सकता हूँ। तो ये देखें हमने moment of inertia का इस्तेमाल करते हुए और बी का इस्तेमाल करते हुए, यानी बी के ज़रिए हमने moment of inertia find किया और फिर moment of inertia के ज़रिए हमने आगे रेडियस हमारा फाइंड कर लिया। तो अब देखेंगे इन दोनों चीज़ों का इस्तेमाल करते हुए हमने एट लास्ट bond length हमने निकाल ली है। आर यानी हमारी क्या है, bond length, तो हमने bond length एंड पे निकाल ली है। तो इसी तरह अगर हमें कोई और मॉलिक्यूल दिया जा सकता है, लाइक हमें जिस तरह भी हमने एच सी एल की बात की है, हमें कोई और दिया जा सकता है, लाइक एन ए सी एल भी दिया जा सकता है। तो उसमें हमें एन ए सी एल का क्या बताया होगा, एन ए सी एल का उन्होंने बी की वैल्यू हमें ऑलरेडी दी होगी, जिस तरह यहाँ पे उन्होंने ऑलरेडी हमें बी की वैल्यू बताई थी जो हैंसफर और ओइटजन ने मेजर की थी, ठीक है। इसी तरह हमें एन ए सी एल की भी बी की वैल्यू ऑलरेडी बता दी गई होगी। फिर हम बी की वैल्यू का इस्तेमाल करते हुए हम क्या कर सकते हैं, बाकी moment of inertia और बाकी सब चीज़ें फाइंड कर सकते हैं, जैसे हमने यहाँ पे एच सी एल के लिए किया। तो ये था आज की वीडियो का हमारा टॉपिक। इंशाल्लाह मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।